हमारे साथ बातचीत करने के लिए उत्तरप्रदेश के पूर्व डीजीपी और वरतमान में रासवासान सथ ब्रजलाल जी सर जिस तरह से मुक्तार अंसारी की मृत्यू ही लगातार बिवाद हुआ लेकिन आप पुलिस के सरवुच पतपर उत्तरप्रदेश में आप रहे जब मुक्तार अंसारी जब शुरू कर रहा था अपना जो गैंग बनाने के काम जो शुरू कर रहा था तब आपने उसको देखा किस तरह से तो क्या कुछ आपकी जानकारी में था, किस तरह से मुक्तार अंसारी तयार हुआ, किस तरह से आगे एक गैंग बनाई, किस तरह से उसने काम करना शुरू किया। यह उनका गुर्गा था, इसको बदमासी का बड़ा सौक था, तो यह बड़े गैंग लीडर मिल गए उसमें था, उस राजपूत परिवार में 24 जून 84 को ठाकुर रंपस सिंग की हत्या, उनके भतीजे साधू मकनुशी ने किया, डेढ़ विश्वा जमीन पर, और जिसके सिल मर्डर हो गया, उसके भतीजों ने किया, तो 10 अक्टूबर 85 को मकनु सिंग को रंपस सिंग के बेटों ने, जिसमें में था, त्रिभूण सिंग और उधर ब्रिजेश सिंग, उसके बाप का मर्डर हुआ था, धौरारा में, एक साहाप सिंग होते थे, इन सब लोगों ने मि करके मकनु सिंग का मर्डर कर दिया, जो में गुरू था मुकतार अंसारी का, और उसके बाद उस परिवार में गैंगवार चला, इसका नाम तो नहीं आया, लेकिन सबसे सेंसेशनल मर्डर इसने किया था, दो जनवरी 86 को थाना साहिद पूर छेतन में, जब इसने दो भाई उनदर सिंग बेड़ा और ढक्र रामविलास जो रंपस नहीं पूर उन पार पार बेट रंपसunky में, पथर मुकतार ने इसना से प्रफिए के पर पहए इसका मुकतार के сообщism सांसारी विधायक हम बनफानी ऑन का उसके प्रयाँ से यह जेल से आ अगे हॉस्पिटल में, उनक सभा एक गाड़ी पहुंचती अंबेस्टर उसमें कुछ वर्दी धारी निकलते हैं कि चकिंग करना है और साधू सुंग के उहीं मार दिया और उसके साधू सिंग के मारने बाद यह पूरा गैंग पहुंचा मुडियार गाओं में और वहां उसका भाई दामोदर था उसको मा संकर सी मार दिया घर करनोकर मार दिया और साहब लेगया धानापूर वहां दो मार दिया इस तरह से साधू मकनु गैंग समाथ हुआ तो उसकी गैंग की कमान समहाली मुक्तार अंसारी ने उधर ब्रिजेश और त्रिवुन मिल गए थे इन दोनों के गैंगवार में दर्जन बना अपने भाई अफजाल अंसारी के सायोग से वो 85 में बिधायक बन गया कमरिस पार्टी से अब 93 में अच्छा उसी दोरान 93 में ये चुनाव लड़ना चाहता था और उस समय कासी राम जी ओ मुलायम सिंह समझावता किया एक नारा चला मिले मुलायम कासी राम हवा में उ देखी साब थे जो मुवतार के साडू लगते ते गाजी पुर ने वहीं रुखते थे तमाम बडबड़े नेता थे बाम सेे इसके मुखतार अफजाल ने होच लगा करके गाजीपूर सदर मुक्तार। मिल जाए मुकतार जेल में था मानुवर कासी राम इसके बाद भी टिकट इसको नहीं दिये उन्होंने अपने एक सायोगी विस्वनात नाम मुनीब दलित उनको जनरल सीट्षे टिकट दिया बीस नॉम्बर 93 को सुबस चुनाओं के लिए ओड पड़ना था और 19 की रात में 11 बजे विस्वनात राम मुनीब दलित घर से निकले और दो गाड़ियां आती है मोटर साय के लिए और अतरा अतर गोली मारती है मारते लिए मुकतार अंसारी ने मरवाया क्यों उनको टिकट नहीं मिला तो चाता था मुझे जितना अरालत में तो एलेक्शन काउंटर मांड हो गया जब काउंटर मांड हो गया और 94 में बाई एलेक्षन हुआ तो कासी राम जी ने टिकट दिया कालासना थिया दो को और रोते वे जो एसपी गाजीपुर में उसके अंसार काम नहीं करते थे मुकतार रहने नहीं देता था कुछ बड़े सब अच्छे अप्सरतनात हुए मैं कुछ का नाम बता दूँ जावी धामड डीजी हुए चार दिन पंद्रा दिन जमाल अश्रफ बीस दिन संदीव सालूंके दो मा अभै संकर चार मा बिरंदर कुमार अठाइस दिन अभिनास चंद्रा दो मा अखिल कुमार आजकल एडी जी हैं एक मा राजे सिरवास्तो ग्यारा दिन इर रवींदर तीन मा तरुन गावा तीन मा इनके सिरवास्तो प्माच माः पंद्रा दिन डाक्टर पितिंदर सिंग सा सुभाद दूबे एक महिना 20 दिन वीके गर्ग चार महिना 2 दिन वैभोक्रिष्णा दो दिन दो महिना आथ दिन आनन्द कुलकंड़ी दो भहिना दस दिन रविसंकर शवी एक महिना दो दिन और जस्वीर सिंग एक दिन तो मुक्तार ने यह किया अगर उसके अंसार कोई SP नहीं काम करता तो रहता नहीं पाता था और इनको रखता तो जिसके अंसार काम करने और सही बात इसका काम क्या था अपराद और जो सिपाही इसने भरती कराए मैं एक साफ बना चाहता हूं कि political के अलामा जो इसने भरती कराए जो police force को criminalize किया तो इसके crime को बढ़ाने में इसको मजबूत बनाने में पुर्वांचल के police कर्मियों का बड़ा रोल रहा और उसमें क्यों सिपाही नहीं IPS अपसर तक सामिल थे दो घटनाए बतना चाहूंगा 2004 में मैं आईजिला नाटर होता था संसिदी चुनाव हुआ और आईजिला नाटर ही नोडर आफसर होता है हमारे पूरे प्रदेश ने बहुत अच्छा चुनाव हुआ गाजीपुर में चुनाव होता था मुकतार ने दहसत फैलाने के लिए जैसे सुबह चुनाव हुआ हुआ महमदाबाद इसका जो अपना मिंकस्बा है एक बियार थे बीजे पी के अवर कर उनको एक सैंताली से धरा धर गोली मारी दासत हो जाए तमंचेस मार सकते थे एक सैंताली से फिर दिन में करीव एक वज़े मैं बैठा कंट्रोल रूमें देख रहा था वहाँ पर एक अवलेस राय थे मरुसिनाजी के गाउं के असपास के उनको एक सैंताली से मार दिया दस्यों बूत पर बाहर एक सैंताली से दना दन इसके जितने गुर्गय अताउर रहमान बाबू सहाबू मुन्ना बजरंगी यह सब चल रहे थे और दीपक स आंसद बन गए मैंने अरेकमंट किया था ये गाजीपूर का एलेक्शन काउंटर मान कर दिया जाए लेकिन मुलाहिम सिंग की सरकार थी तो इस तरह से दूसरा कहना चाहूंगा एक लाइट मेशिन गन का पकरन हुआ मैं आजिल लान ओडर था डीजी आफिस में बड़ा किन गनार नंदराय को 500 मीटर रेंज से मार दिया जाए पाउर फुल उतन होता हमारा इंफेंट्री का उसके बाद चो छे सो गोली पर मिनेट फायर करती है इसका गनार था मुन्नर यादो उसके माध्यम से उसने बाबुलाल यादो उसका भांजा था उना से राश्ट्री राइ ही उसको खतम किया गया तुस्टी करण की राजनीत में तो पोटा का मुकदमा कायम हो गया है और उसमें मुन्नर यादो मुक्तार अंसारी बाबुलाल यादो उसके बाद जैसे पहाड़ तूट पड़ा हो और मुलाहिम सिंग्जी ने अपना एडी जी लान ओर थे एक डी प्रताडित किया गया डिप्टी एसपी सलेंदर सिंग को कि दस फरवरी 2004 को उसने इस्दिफा दे दिया अब चुकि पोटा कम गदमा कायम हो चुका था प्रजिक्यूशन के लिए सासन में मुलाहिम सिंग्जी ने मुक्तार अंसारी को प्रजिक्यूट नहीं होने दिया पर के पीछे कोई ना कोई विवाद है इसकी जाच होनी चाहिए क्योंकि कुछ खुद आप पोलिस अद्कारी रहे हैं यूपी स्टी एफ के आप चीफ रहे हैं हर तरह के आपने जो दुर्दान तपरादी हैं उसे आपने तो आप मुक्तार अंसारी की मौत का कारण क्या मानते मौत का कारण आलड़ी कई डाक्टरों के पैनल से जिसमें बहुत सीनियर डाक्टर नहीं कि लोकल डाक्टर मुक्त कर लिये हूं और किया गया क्या पाया गया हार्ट अटेक प्योर हार्ट अटेक उसके बावजूद ही मैस्टर इंक्वारी ओडर है ये साइटी बना कर की प अभानुईत होती थी बताने कांग्रेस ने तो पंजाब में रखा इसको जोगी आदितनास लाए समाजबादी पार्टी तो इसको पालती रही आपको याद होगा जब मुक्तार अंसारी को लाया जा रहा था पंजाब से तो अखलेस काते थे कि रास्ते में कहीं इसको रखिया उनके परिवार कावियत है तो केवल एक ओट बैंग के राजनीत के लिए प्रभाविद करने के लिए पार्टिया कर रही है इसको कोई सीवियाई जांच की जरूत नहीं जो किलियर कट केस है उसमें वह आ चुका है जांच हो रहा है इन्वस्टिगेशन हो रहा है इसमें कोई सीवियाई जांच की जरूत नहीं है यह किवल वही लोग हैं जो उससे जो ओट बैंग के सौधागर हैं और कांग्रेस तो वही है जो पंजाब में रख करके इसको पालती थी और समाजबादी पार्टी का तो पाला हुआ गुरगाई है जिसने इसको इतना बुद बनाया और जेल में गाजीपूर जेल में समाजबादी पार्टी थी अरे मुलायम सिंग जी तो जब राजू पाल के हत्या कांड हुई दिन दाड़े वह भी एक हैसना ताली चली थी तो उन्होंने क्लियर कट क्लींचिट दिया कि अतीह कामद असरप का कोई रोल नह समाजबादी पार्टी तो बदमासों को पालने वाली जितने बड़े बदमास उत्रप देशके उसको समाजबादी पार्टी पाला इतने नहीं चंबल के टकायत चैव निर्व गुजरो ददुवा ठोकिया हो मैंने का नहीं ददुवा के बाइच उसके भाई और उसके तो इवन एलक्षन जाब आते थे तो चंबल के ढकायत फरमान जारी करते थे समाजबादी पार्टी कोश्म देते थे निर्वे गुजर इतना वो पापुलर हो गया था मीडिया चली जाती थी तो काता था मैं तो समाजबादी पार्टी का हीरो हूं उसका फरमान जारी का कर कराते थे बूत कैप्चरिंग चंबल रेंज में होती थी ढकायतों से आज जोगी राज है चंबल समाथ हो गया जितने माफिया कुछ मारे गए एक कुछ जेल में हैं बाकी की हिम्मत नहीं हो रही है अब आए संपत्यों पर बुल्डोजर चल रहा है गरीबों के लिए मकान ब बनी है तब उत्तर प्रदेश में 40 लाग करोड का इन्वेस्टमेंट आया है और जो पांच टिलियन की कुनामी हम लोग कलपना कर रहे हैं कि उसको हम डेड़ दो साल में अचीव करेंगे उसमें एक टिलियन डालर की कंट्रिबूशन उत्तर प्रदेश का होगा जोगी आद और मौत तक की किस तरह से मुक्तार अंसारी ने पूर अपना गैंग तयार किया किस तरह से काम किया किस तरह से राजनेताओं की सहप आकर राजनीत में बड़ा एक मुकाम हासिल किया उन सब बातों के बारे में ब्रिजलाल जी ने जानकरी दी केमराप्रसन संजी बर्मा के साथ पवन गौड नपक इट्टीन दिल